एक लेड़ी जीस भी सीटी में जाती है वहाँ के आदमियों के साथ उसका अफेर हो जाता है अब वो एक निव सीटी में है तो क्या हमारी में क्यारेक्टर मेक का हजबन उसे बच पाएगा उसके यहाँ आने के बीचे इरादे क्या थे यह हम आज के हमारे मुवी अगूड व हमिर और दोगो हमारी में क्यारेक्टर आर्लिन के बारे में बहुत कुछ बुरा-बुरा बोलते हुए देख सकते हैं एक्च्वल में टेबल की हर एक अमिर औरत के हस्पन के साथ आर्लेन का अफेर था आज आर्लेन को मिलने के लिए कोई आदमी आ रहा था वो उसके पास हो खोड़नी पढ़ती है उस शिप लेकर अब इटली पहुचिए वहाँ की निस्पेपर में उसे एक बहुत ही अमीर आदमी के बारे में पता चला पर वह क्या कहता है कि मैं मेरी सिस्टर के लिए भी ग्लो लेना चाहता हूं तुमारे हाथ भी उसी की तरह है तो क्या में एक लो आपको पहना सकता हो मैं किस बात के लिए मानकी थोड़ी धरी में मैं के हजबन को लेकर वो लेड़ी फिर से वापस आ दिया उसने उसे कहा कि इसके में मुव हो रहे थे तो अलग-अलग जगा देख रहे थे उन्हें एक पैलेस पसाना तो रॉबर्ट ने मेग के लिए बाय कर लिया यह सब देखकर वह बहुत ही खुश थी डारलेन और रॉबर्ट यह अपने बिजनेस में एक साथ काम करने लग गया तो इस वोचे से फ्रें वो अपने बच्पन के बारे में बताने लग गए तो जब वो बहुत ही चोटी थी तब उसकी मदर की टेथ हो गई थी बाद में उसके फादर भी गुजर गए तो फादर की सिस्टर ने उसे चोटे से बढ़ा किया था अपने मदर की एक बहुत ही पुरानी फोटो ही में के इन सब चीज़ों से मेरा कोई भी गलत मतलब नहीं है मेकब अड़े अब पास आ रहा था तो उसके लिए किफ्ट लेने के लिए रॉबर्ट एक जुलरी शॉप में आता है वहाँ पर अर्लिन भी थी वह रॉबर्ट से कहती है वाइफ के लिए कभी भी चुलरी पाय मत करना उसलागे का यह शायद तुमारा किसी और के साथ अफेर चल रहा है और दूसरी लड़की को भी तुम चुलरी किफ्ट करते हो तुम्हें उसे कुछ स्पेशल देना चाहिए एक हैंड फैन उसे बहुत ही अच्छा लगा था तो उसे हो सजेस्ट करती है शौप कीपर ने रॉबर्ट से कहा कि मैं सेल नहीं करना चाहता और रॉबर्ट को इतना अच्छा लगा था तो बहुत ही जादा पैसे देखकर उसे पाय कर लेता है घर जातो एक रॉबर्ट ने अरॉबर्ट ने अरॉबर्ट को अपनी काड़ी में लिफ्ट दे दी इस सारी चीज़े उनके फ्रेंड्स देख रहे थे उनने लगने लगया कि शायद अरॉबर्ट में अफेर चल रहा है इस सब में डारॉबर्ट भी था अपने बड़े गिफ्ट को लेकर में बहुत ही जादा एकसाइट थी एक दिन शॉपिंग करते हुए आरॉबर्ट से उसकी मुलाकात हुए आरॉबर्ट ने एक ड्रेस टाय कर रहे थी और उसे पुछती है कैसे देख रहा है में ने कहा कि ये ड्रेस जरा चोटी है में और रोबर्ट को लंच पर ले जाने के लिए डारलीन पहुंच जाता है अजानक से रोबर्ट को आरलीन का कॉआल आ क्या गयता है तुम्हे इस तरीके से घर पर कॉल नहीं करना चाहिए वो अभी के उससे मिलना चाहती थी मेग और डारलीन के साथ अपना लंच का प्रोग्राम उसे कैंसर करना पड़ता है उसने कहा कि तुम दोनों लंच के लिए चले जाओ आसपास घुमते हो डारलीन ने रॉबर्ट की चेक दीखे और उसमें आरलीन के नाम पर उसने कुछ पैसे किये हुए थे इन चेक्स की वज़े से उनका अफिर कंफर्म हो जाता है इस सिटी के और एक अमेराद में जिसका नाम था टपी उसके साथ भी आरलीन का मिलना जुलना होने लग गया था एक दिन उनके फ्रेंज डिसकस करते हुए गयते हैं कि शायद आरलीन और रॉबर्ट इन दोनों में चक्कर चल रहा है यह बात उसे बता देते हैं तब इनने कहा कि रॉबर्ट सिर्फ उसके इन्वेस्टमेंट देख रहा है उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है सिर्फ लंज के लिए गई है मैं लेट हो गया तो शायद उसे शक चला जाएगा वह अरलीन को कुछ पैसे देख कर जाता है अरलीन ने पूछा तुम दोनों मिले कैसे थे क्या तुम उसे प्यार करते हो रॉबर्ट ने कहा कि मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ घर आते वग मैं डारलेन से कहती है कि रॉबर्ट के ऑफिस में चलो वहाँ से मुसे पिक कर लेंगे मैं को वहाँ पर पता जलता है कि रॉबर्ट अपने ऑफिस में आया ही नहीं था मैं ने कहा कि तुम अपने ऑफिस में नहीं थे रोबर्ट कहता है कि मेरे जाने के बाद तुमाई होगी इस तरीके से उसका जूट पकड़ने के बाद मेक को ज़रा बुरा लगता है नेकसिर में सब लोग ओपरा देखने के लिए गए गए थे अरलेन और टपी को एक साथ बात करता देख उसके बारे में वो गौसिप करने लग गया है वो किस तरीकी के और थे यह सब वो बात कर रहे थे तो इसमें मेक भी बहुत ही इंटरस्टेड हो जाती है एक लेड़ी ने कहा कि रॉबर्ट उसे जानता है तो इस बात को डिनाइ करता है वो मेक से कहता है कि मैं सिर्फ उसकी इन्वेस्टमेंट देखता हो इस तरीके का लोगों का देखना है आरलेन को अच्छा नहीं लगता अब उसे मेक भी देखने लग गई थी तो इस बात उसे बहुत ही जादा अनकमफटेबल फील करा दिया उसने टपी से कहा कि हम दोनों को कही और जाना चाहिए तो टपी भी इस बात के लिए मान जाता है टपी को आरलेन के बारे में पता था कि उसका पास्ट उतना अच्छा नहीं है पर उस जैसी है वैसे उसे एक्सेप्ट करने के लिए रेडी था टपी के भी दो तीन एक्सवाइब रह चुके थी आरलेन फिर उसे अपने घर पर लेकर आई घर आने पर में एक रॉबर्ट से कही दिख तुम्हें आरलेन को हेल्प नहीं करना चाहिए हम सब को बता है कि वो किस तरीके से पैसे कमा दिया रॉबर्ट कहता है कि सिर्फ मैं मेरा जॉब कर रहा हूँ मैंक का मूड अच्छा करने के लिए उसका बट्टे गिफो उसे पहले ही दे देता है मैंक को बहुत ही पसंद आया आरलेन टपी को अपने घर पर लेकर आई थी उसे लगता है कि ये दोनों एक दूसरे को समझ बात है तो टपी ने कहा शायद मुझे तुमसे शादी करने चाहिए आरलेन कहती कि मेरी कोई भी शादी ठीकी नहीं है स्लोली स्लोली प्यार कम होता जाता है और आप स्टक मेहसुस करते हो टपी ने कहा कि शायद तुम राइट परसें से कभी मिली नहीं इसी वज़ेस तुमें ये सब लगता है आरलेन कहती कि सब गलती शायद मेरी ही थी टपी उसके पास आगया और उसे किस करने वाला था तो आरलेन कहती कि मुझे सिगरेट की स्मूक अच्छे नहीं लगती टपी वही के वही हमेशा के लिए सिगरेट पिना छोड़ देता है जाते जाते को कहिकार गया कि मैं बहुत ही आमीर हूँ तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखूंगा अब नेक्स डे मेग की बड़े पार्टी थी डारलेन उसके लिए बहुत ही एक्सपेंसियो गिफ लेकर आता है मेग ने कहा कि मैं एक्सेप नहीं कर सकती लोगों को अगर पता चला तुने लगेगा कि हम दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो चल रहा है डारलेन की अता है कि मुझे इस सब चीजों से फरक नहीं पड़ता हम दोना एक दूसरे के बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स है अगर तुमें कवे भी किसी भी सहारे की जरूत पड़े तो हमेशा में तुमें सपोर्ट करूँगा पार्टी में रॉबर्ट का एक इंप्लॉई आ हुआ था जिसकी पेमेंट बाकी थी उसकी पेमेंट करने के लिए में एक रॉबर्ट के आफिस में चली गी वो एक चेक लिखती है पर इसमें उसे पता चला कि रॉबर्ट ने आर्लिन के नाम पर बहुत सारे पेशों के चेक्स लिखे है उसे भी लगने लग गया कि रॉबर्ट और आर्लिन के बीच में अफिर चल रहा है इस बात से वो बहुत ही जादा अफसेट हो जाती है अपने एक फ्रेंड को बात बता दिये तो फ्रेंड ने कहा कि आर्लिन उसी टाइक किया हर आदमी को फसा देती है मैं एक कोचा फिल कराने के लिए उसे और शौपिंग पे लेकर गई पैरलल में आज रॉबर्ट टपी के साथ गेम खेल रहा था टपी ने कहा कि मैं और आर्लिन एक दुसरे को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं तुम्हारे साथ उसकी जो भी रिलेशनशिप है पर उसे पाने के लिए तुम्हें मुझसे फाइट करना पड़ेगा रॉबर्ट को एब बात बहुत ही अला लगी क्योंकि रॉबर्ट और आर्लिन की रिलेशनशिप को लोग इस तरीके से चर्ज कर रहे हैं वो डार्लिन से बात करता है कहता है तुम्हें जितने पैसे चाहिए उतने पैसे देने के लिए मैं रेडियू हूँ पर तुम्हें अभी क्या भी इस सिटी को छोड़ कर जाना पड़ेगा आर्लिन ने कहा कि मुझे मेक से बात करनी है मैं उसकी मदर हूँ और उसे छोड़ कर क्यों चली गई थी इस सब चीजे मुझे उसे एक्स्प्लेइन करनी है रॉबर्ट कहता है कि इन सब चीजों की वज़े से वो डिस्टब हो जाएगी वो खुश है और उसे इस सब की जरूरत नहीं है इसे एक बात को लेकर आरलेन रॉबर्ट को ब्लैक मेल कर रही थी इसी वज़े से रॉबर्ट ने उसे बहुत सारे पैसे दिये थे एक्च्वल में उन दोनों की बीश में कुछ भी आफेर चल नहीं रहा एक आद में जिसका नामदा ड़म भी ये सब बात सुन लेता है पर उसे बुच्छता है कि क्या तुम मेक की मदर हो आरलेन ने कहा कि तुमने सपना देखा फिर से सो जाओ बाहर पार्टी चल रही थी चाहिब की मदर है पर मेक अंदर बहुत जाद आफ से थी कि उससे तो लगता है कि आरलेन और रर्वाट की वीश में आफेर है गुस्फे में जिस तरीकी की ड्रेस आरलेन की थी उसी टाइब की ड्रेस उस्संने पाै कर ली थी और उस सबके सामने आ जाग जा तिया रोबर् पार्टे में मेग और आरलेन के ट्रेस सेम है डारलेन को लगता है कि वो मेग है और वो आरलेन के पास बहुत जिया और उसे कहता है तुम बहुत ही जादा ब्यूटिफुल लग रही हो वो आरलेन को देखकर सप्राइस तो था और उसे कहता है कि टपी के पास उतने जादा पै डबी ने कहा कि अब मैं ओल्ड हो चुकाओ उसे फिर से कोई भी मिलने ने वाली। और आरलेन बहुत ही यह ब्यूटिफुल है। फ्रेंड्स ने कहा कि वो सिर्फ तुम्हारे पैसों के लिए तुम्हारे साथ है। डबे ने कहा कि अगर वो beautiful नहीं होती तो में भी उसे कोई भाव नहीं देता उसे relationship एक business की तरह लगती है पर फिर भी आरलेन से वो बहुत प्यार करता था में एक डिस्टब होकर बहुत ही ज़्यादा ट्रिंक कर दिया रॉबर्ट ने उसे रोकने की कुशिश की और उसे कोई भी बात तो नहीं मानती में को उसे पहुच जाता है उसके पास आकर उसे किस कर लेता है रॉबर्ट ने तुम पर चीट किया अब तुमें उसे च्छोड़ दिना चाहिए वह तुमसे बहुत ही प्यार करता हो मेरी चिप में हम दुनिया की किसी भी कोने में जा सकते है रॉबर्ट मेग को ढूंटे ढूंटे बाहर आ गया था तो छुप जाती है मोके का फायदा उठा कर टपी पार्टी में आरलेन के पास आया उसे मैरिज के लिए प्रोपोस कर देता है अर्लेन भी उसका मजा लेती है कि सित्व पैसों के लिए उसके साथ हो शादी कर रहेते हैं और इसके बाद इसके लिए हो मान जाती है रॉबर्ट अर्लेन को पार्टी में देखके कर और बी ज़ादा गुस्सा हो गया था उसे और पैसे देता है और जल्दी से जल्दी निकल जाने के लिए कहता है आरली ने कहा कि मैं डारेक्ली जाकर मेग से बात कर सकती हूँ उसे समझा सकती हूँ कि मैं और टप अब शादी करने वाले है इन दोनों का बात करना है मेग ने भाहर से देख लिया तो और भी जादा वो गुस्सा हो के अरलीन अभी यहाँ से निकल रही थी तो फाइनली मेक से वो बात करने के लिए आई मेक के रूम का दर्वाजा खुला था उसने रॉबर्ट के लिए एक चिट्टी छोड़ी थी वो तो बहुत ही जादा बूड़ी है और दिखने भी में इतने अच्छी नहीं है रॉबर्ट के जाने के बाद अरलीन टबी के पास आई और उसे कहती कि रॉबर्ट को आज रात घर के बाहरी रखो तब नहीं पूछा कि ऐसा क्योँ अरलीन कहती कि अगर तुम उसे शादी करना चाहती हो तो बहुत सारे सवाल तुम्हें नहीं पूछने पड़ेंगे बहुत बार तो मेरे क्वेश्चन के मुझे ही आंसर पता नहीं होते है तबी भी ये बात मान जाता है एक्चौल में में एक डार्लिंग के बोट पर आ गई थी उसी के साथ हो भाग जाने वाली थी उसे समझाने के लिए बोट पर अरलीन आ जाती है वो गहती कि तुम्हें अपने हस्बंड के पास वापस जाना चाहिए हम दोनों की बीच में कुछ भी आफेर नहीं चल रहा मैं उसके एक रिलेटिव हूँ और उसी वज़े से हूँ मुझे पैसे दे रहा था तुम्हारा अजवन तुमसे बहुत ही प्यार करता है मैं एक उस पर जादा बिलिव नहीं करती तो अर्लीन ने कहा कि अगर तुम इस तरीके से चली जाओगी तुम्हारी लाइफ बहुत ही बत्तर बन जाएगी लोग हमेशा तुम्हारे बारे में बाते करते रहेंगे तुम अभी रिग्रेट नहीं करोगी पर 20-30 साल में तुम्हें बहुत ही बुरा लगेगा इस तरीके से तुम्हें नहीं जाना चाहिए मैं एक भी इस बात को समझ रही थी तबी टपी रॉबर्ट और डार्लीन को लेकर वहाँ पर बोज़ गया ये सब मिलकर अर्लीन के बारे में बात करने लगे वो फिर से टपी को समझाने की कोशिश कर रहे थे टपी कहता है कि मैं उससे बहुत ही प्यार करता हूँ और मैं अपना माइंड चेंज नहीं करने वाला यहाँ पर एक आदमी को रॉबर्ट ने मेंक को जो हैंड फैन दिया था यह मिल जाता है रॉबर्ट कन्फ्यूस हो गया कि मेंक का फैन यहाँ पर आया कैसे अगर उससे बता चलता कि मेंक यहाँ पर है तो उसका मैरेज हमेशा के लिए टूट जाता अर्लीन उससे बचाने के लिए नीचे से उपर आ जाती है यह बोड डार्लीन की थी तो टभी को लगता है कि अर्लीन और डार्लीन इन दोनों में अफेर चल रहा है वो गुस्से में भाहाँ से चला गया सुबहोंने बगर रॉबर्ट घर पर है तो मेंक उसे घर पर ही मिलती है इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया था बातों बातों में मेग को पता चला कि टबी ने अर्लीन से प्रिक अप कर लिया है उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लगता है आज लास्ट टाइम अर्लीन मेग से मिलने के लिए आई हुई थी रॉबर्ट ने अर्लीन से बात कि कहा कि अगर तुम सचोश में मेग से प्यार करती तो इस तरीके से उसे छोड़ कर नहीं जाती अरलीन ने कहा कि जिस तरीके का मेरा मैरेज था उसमें मेरे पास कोई भी आप्शन नहीं था उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है पर तभी मेग वहाँ पर आके मेग ने कहा कि मेरी वज़े से तुमारा मैरे श्टूट कया मैं रॉबर्ट को सबकुस सच-च बता दूंगी अरलीन कहती कि फ्लीज ऐसा कुछ भी मत करना तुम दोने एक दूसरे से प्यार करती हो यही तुमारे लिए एक सच है उसे promise करने के लिए कहती है मेग ने कहा कि मैं मेरी मदर की promise लेती हू मेरी मदर मेरी guardian angel है वो हमेशा मेरा खैल रखती है ये बात सुनने के बाद अरलिन यहां से जाने लगके रोबर्ट ने कहा कि तुमने उसे कुछ बताया क्यों नहीं अरलिन ने कहा कि मेग अपनी मदर को भगवान समान मानती है उसकी इस faith को में destroy नहीं करना चाहती है जाते जाते रोबर्ट ने जो भी पैसे अरलिन को दिये थे इस सब कुछ वो return करकर जाती है मेग और रोबर्ट के विच में सब कुछ ठीक हो गया था अरलिन जब plane में बेटी तो टपी उसका wait कर रहा था टपी कहता है कि मेग ने मुझे सब कुछ बता दिया है अरलिन ने जब उसे पूछा कि उसने क्या क्या बताया तो मेग ने सब को जोट बोला था उसका marriage बजाने के लिए उसने उसे help कर दी टपी अरलिन के साथ बहुत ही खुश था और अरलिन को भी पसन आया था अब एक अलग कंट्री में जाकर ये फिर से अपनी life कंटीनू करेंगे इसे के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको explanation अचल लगा तो प्लीज से like और comment जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलेएगा हम वीर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये